हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Tayari Success ke में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे history honours six semester core paper thirteen का, जिसमें हम लोग आज जो कवर करेंगे वो है भारतीय संघ में देशी रियासतों का एकीकरण कैसे हुआ, वो आपको डिफाइन करना है। दोस्तों, ये एग्ज़ाम के दृष्टिकोण से बहुत बहुत इम्पोर्टेंट है और ये जो सवाल है आपका 15 मार्क्स के लिए इम्पोर्टेंट सवाल है और अगर आपको एग्ज़ाम में 5 मार्क्स के लिए पूछा जाता है तो आप 5 मार्क्स के लिए भी लिख सकते हैं, बस थोड़ा पॉइंट कम कीजिएगा, ठीक है। तो दोस्तों चलिए हम लोग इस क्वेश्चन का आंसर को देखेंगे, साथ ही साथ पूरा जो कंसेप्ट है इसको भी समझेंगे। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं, ध्यान दीजिएगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगे है लगेगा तो ज़रूर लाइक कीजिएगा। भारतीय संघ में देशी रियासतों का एकीकरण। तो दोस्तों मैं सबसे पहले आपको थोड़ा समझाना चाहता हूँ। दोस्तों जैसे आप लोग अभी जान रहे हैं कि भारत में 28 गो राज्य है और बहुत सारे केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है। लेकिन जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था उस टाइम भारत में ये सब राज्य नहीं हुआ करता था, बल्कि भारत में बहुत सारे प्रांत होते थे और बहुत सारे रियासत होते थे। वो सभी रियासत अपने आप में अपना देश मानते थे अपने आप को, ठीक है। कोई किसी के अंडर, मतलब कोई इन सभी को एक करके अखंड भारत बनाने वाला कोई नहीं था, ठीक है। और अंग्रेज भी क्या कर रहे थे, पूरा का पूरा पावर इन्हीं को दे दिए थे। दोस्तों इन्हीं को दे दिए का मतलब क्या है, यानी इन लोगों को पूरा छूट दिया गया है, गया था कि आप लोग अगर अपने आप में स्वतंत्र रहना चाहते हैं तो भी ठीक है, और अगर आप लोग गणतंत्र भारत में एक साथ होकर के रहना चाहते हैं तो भी आप लोग मिल सकते हैं। तो ये जो आप लोग समझिए दोस्तों, ये जो एक एक स्वतंत्र रियासत था, अगर ऐसा होता तो सोचिए आप देश का हालत कैसा होता। तो इन सभी रियासतों का पूरा पूरी एक भारत में विलीनीकरण यानी भारत में मिलाना कोई आसान काम नहीं था, ठीक है। तो ये जो पूरा काम किया सभी रियासतों को भारत में मिलाना का काम, वो किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो वही प्रक्रिया को दोस्तों हम लोग देखेंगे, भारतीय राष्ट्र संघ के देशी रियासतों का एकीकरण। आप लोगों को बैकग्राउंड समझ में आ गया होगा। अभी हम लोग दोस्तों स्टार्ट करते हैं आंसर राइटिंग और समझाते हुए भी चलेंगे। ब्रिटिश भारत में देशी रियासतों पर ब्रिटिश क्राउन का सर्वोच्चता स्थापित थी, यानी ब्रिटिश भारत यानी जब देश में आज़ादी नहीं हुआ था, यानी ब्रिटिश भारत तब कहा गया तो उस टाइम क्या था, ब्रिटिश क्राउन का ही सर्वोच्चता स्थापित था, यानी पावर उसी का था, ब्रिटिश क्राउन का, यानी ब्रिटिश ब्रिटेन का। हालांकि सिद्धांतिक दृष्टि से आंतरिक रूप से यह रियासतें स्वतंत्र थी, यानी बोलने के लिए तो ये जो रियासत थी ये स्वतंत्र थी, पर व्यवहारिक व्यवहार में इन इन पर ब्रिटिश शासन का नियंत्रण था, लेकिन रियलिटी में ब्रिटिश शासन का ही नियंत्रण था। उन्नीस सौ नाइनटीन फोर्टी सिक्स ईस्वी में कैबिनेट मिशन योजना के द्वारा सर्वोच्चता को समाप्त करने का निर्णय निर्णय किया गया। यानी जब 1946 में कैबिनेट मिशन योजना लाया गया भारत में, तो अंग्रेज सबसे पहले ये सोचा कि ये जो desi riyasat जो पूरा भारत में फैला हुआ है, इनको क्या किया जाए, सबसे बड़ा प्रश्न था। तो भारत के जितने भी उस टाइम बड़ा बड़ा लीडर था, उन्होंने सभी ने सुझाव दिया कि इन सभी को एक करके ही हम लोग अखंड भारत बनाएंगे। तो सबसे पहले उन लोगों का जो सर्वोच्चता था, यानी उन लोगों के पास जो पावर था, उनको ख़त्म करना स्टार्ट किया गया। लेकिन यह भी स्पष्ट किया गया कि यह अधिक भारत सरकार को नहीं दिया जाएगा, यानी इन लोगों का तो इनडायरेक्टली पावर कम कर दिया गया, लेकिन साथ ही साथ इतना पावर इन लोगों को दिया गया और भारत को इतना भारत से पावर छीन लिया गया कि आप ज़बरदस्ती किसी को अपने में नहीं मिला सकते। ठीक है, भारत में उस समय पाँच सौ बासठ छोटे छोटे रियासत थे, जिसमें हैदराबाद, ग्वालियर, कश्मीर, बड़ौदा बड़ौदा, ठीक है, और मैसूर जैसे अन्य के तुलना में बड़े रियासत भी था। यानी ये जो जो नाम आपको देखने को मिल रहा है दूसरे कलर में, ये सबसे बड़ा रियासत था। कुछ रियासत छोटी भी थे। इन सब इन सभी रियासतों में निरंकुश राजतंत्र था। दोस्तों, निरंकुश राजतंत्र अब फर्स्ट सेमेस्टर से ही पढ़ के आ रहे हैं। निरंकुशता का मतलब क्या होता है? ऐसा राजा यहाँ पर शासन करना जिसके ऊपर कोई भी दबाव नहीं डाला जा सकता, अपने मर्जी से काम करने वाला तथा अपने आप को राजा दिव्य जो रा, राजा होता था वो अपने आप को दिव्य अधिकारों में विश्वास रखता था, यानी मैं ही भगवान हूँ, ऐसा टाइप का। ठीक है, इन रियासतों का विलय कोई सरल कार्य नहीं था, पर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने इस कार्य को करने में असाधारण योग्यता का परिचय दिया। यानी एकीकरण करना इतना भी आसान नहीं था, लेकिन जो सरदार वल्लभ भाई पटेल था, इन्होंने ये जो असामान्य सा दिखने वाला काम था उनको किया एवं रियासतों से अपील किया कि वह भारत की अखंडता को बनाए रखने में सहयोग दे। सरदार वल्लभ भाई पटेल के कार्यों के संबंध में लंदन टाइम्स ने लिखा है। दोस्तों, सरदार वल्लभ भाई पटेल ने जिस जो कार्य किया है उसके लिए लंदन टाइम्स एक समाचार पत्र है, उन्होंने क्या लिखा, भारतीय भारतीय रियासतों की एकीकरण का कार्य उन्हें बिस्मार्क और संभवतः उसने भी ऊंचा स्थान प्रदान किया है। दोस्तों क्या है, लंदन टाइम्स ने लिखा है कि जो भारत के रियासतों को एक किया इसके लिए उन्हें बिस्मार्क व बिस्मार्क से भी ऊंचा पोस्ट मिलना चाहिए। ठीक है, आगे हम लोग देखते हैं दोस्तों, ध्यान दीजिएगा बस। एक और तो उन्हें छोटे-छोटे रियासतों को मिलाकर एक बड़ा राज्य बनाया, दूसरे तरफ इन राज्यों का प्रजातंत्र प्रणाली को लागू किया। यानी छोटे-छोटे राज्यों को, को मिलाकर के एक बड़ा राज्य तो बनाया था, साथ ही साथ इन राज्यों में किस प्रकार का शासन प्रणाली लागू करना है ये भी उनका दायित्व था। उदाहरण था उन्नीस सौ सैंतालीस में उड़ीसा तथा छत्तीसगढ़ के 39 राज्य, राज्यों को उड़ीसा मध्य प्रदेश में विलय कर दिया गया। यानी जब आज़ादी हुआ था उस टाइम में 39 ऐसे देसी रियासत था जिसमें जिनको उड़ीसा और मध्य प्रदेश में विलय किया गया। भारत भारतीय रियासतों का सबसे बड़ा प्रांत बृहत राजस्थान संघ था, यानी जो सबसे बड़ा प्रांत था वो था राजस्थान। अभी भी आप लोग जानते हैं कि सबसे बड़ा जो राज्य है क्षेत्रफल के हिसाब से वो राजस्थान है, जिसका निर्माण तेईस तीस मार्च उन्नीस सौ उनचास को हुई थी। यह भारत का बृहत्तम राजनीतिक एवं प्रशासनिक इकाई में से एक था, जिसमें जो पंद्रह प्राचीन राजपूत रियासत थी। यानी कहा जा रहा है दोस्तों जो सबसे बड़ा आपका रियासत था वो था आपका राजस्थान ही, जिसमें टोटल पंद्रह राजपूत रियासतें थी। बड़ौदा की बड़ी रियासत एक मई उन्नीस सौ उनचास को बम्बई प्रांत में मिलाया गया। भोपाल, कूचबिहार, त्रिपुरा एवं मणिपुर केंद्रीय प्रशासन के नियंत्रण में आ गए, यानी उनको भी केंद्र में मिला दिया गया है। नवंबर उन्नीस सौ उनचास तक जूनागढ़, हैदराबाद व कश्मीर को छोड़कर अन्य सभी रियासत का विलय पूर्ण हो गया। ठीक है, यानी उन्नीस सौ उनचास तक, यानी जब तक संविधान हम लोग का लागू नहीं हुआ था उस टाइम तक वो छोटे-छोटे बहुत सारे जो देसी रियासत था ऑलमोस्ट सभी को भारतीय संघ में मिला दिया गया था। लेकिन सबसे बड़ा जो बड़ा रियासतों में से था वो था जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर। इन तीनों को लेकर सबसे बड़ा चिंता का विषय था, क्योंकि ये जो रियासत था इनके शासक, इनके निज़ाम और इनके जो हेड थे वो भारतीय संघ में उतना आसानी से मिलना नहीं चाहते थे, ठीक है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रशंसा करते हुए लॉर्ड माउंटबेटन ने कहा है कि रियासत मंत्रालय के अध्यक्ष तथा दूरदर्शी राजनीतिज्ञ सरदार वल्लभ भाई पटेल के प्रयत्न से एक ऐसा योजना बनाया गया गई जो मुझे रियासतों एवं भारतीय डोमिनियन के लिए एक सी लाभदायक जो प्रतीत हुआ। यानी लॉर्ड माउंटबेटन ने सरदार वल्लभ भाई पटेल की तारीफ करते हुए एक कोटेशन लिखा है। कोटेशन क्या है आप लोग आराम से समझ पा रहे होंगे। आगे हम लोग दोस्तों एक एक करके इन तीनों रियासतों को बारे में डीपली पढ़ेंगे, ठीक है। जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर के रियासतों का विलीनीकरण के लिए सेना की मदद लेनी पड़ी, यानी इन लोगों को ज़बरदस्ती भारतीय संघ में मिलाया गया। मदद तो मांगी थी लेकिन इन लोगों को इतना आसानी से नहीं हुआ। किस प्रोसेस से हुआ आगे हम लोग देखेंगे स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। जूनागढ़, हैदराबाद तथा कश्मीर के विरुद्ध कार्रवाई। देसी रियासतों से अपील की गई कि वह डोमिनियन में प्रवेश ले, यानी भारत संघ में। डोमिनियन का मतलब होता है कि था कि भारत में आ जाए, ठीक है, जिसे जूनागढ़, हैदराबाद और कश्मीर कश्मीर की रियासतों रियासतों ने स्वीकार कर दिया, यानी अस्वीकार मतलब रिजेक्ट कर दिया कि हम लोग को भारतीय संघ में मिलना नहीं है, हम लोग अकेले में स्वतंत्र रहेंगे, ठीक है। वे भारतीय संघ में सम्मिलित नहीं हुए। अंततः मजबूर होकर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने उनके विरुद्ध कठोर कार्रवाई करने का निर्णय लिया, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। आगे दोस्तों हम लोग एक एक करके जो तीनों रियासत है उनके बारे में पढ़ेंगे। पहले हम लोग देखेंगे जूनागढ़ रियासत का कैसे विलीनीकरण भारत में हुआ। कठियावाड़ एक जगह है गुजरात में, समझिएगा, ठीक है, कि रियासत में मुसलमान शासक के द्वारा सत, सत्ता हस्तांतरण से एक दो दिन पहले पाकिस्तान में प्रवेश पत्र पर हस्ताक्षर कर दिए जाने के कारण वहाँ के अधिकांश हिंदू जनता विद्रोह कर दिया। दोस्तों क्या है, मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाता हूँ। दोस्तों जो काठियावाड़ का जो शासक था, ठीक है, यानी काठियावाड़ एक जगह का नाम था और जूनागढ़ का जो शासक, जो प्रांत का हेड था, उन्होंने क्या किया, जैसे हम लोग भी बोल रहे थे ना कि भारत संघ में आप लोग शामिल हो जाइए, अपना रियासतों को शामिल कीजिए, वैसे ही पाकिस्तान भी एक प्रपोजल दिया था कि आप लोग आप लोग पाकिस्तान में शामिल होइए, ठीक है। ये है इंडिया के लिए, ये है पाकिस्तान के लिए, दोनों प्रपोजल दिया था। तो ये जो जूनागढ़ के शासक थे ना, वो मुसलमान था, ठीक है, इसलिए उन्होंने भारत का जो ये था उसको रिजेक्ट करके पाकिस्तान का जो ये था प्रपोजल था उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं। समझ में आ गया आपको। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, यहाँ के जो जनता था, कहाँ का, जूनागढ़ का जनता, उन्होंने विद्रोह कर दिया, क्योंकि अधिकांश जो जनता था वो हिंदू था, ठीक है। उसके बाद आगे देखते हैं दोस्तों, जहाँ जहाँ उपद्रव होने लगे, यानी जहाँ जहाँ प्रोटेस्ट होने लगा, जहाँ जहाँ मतलब आतंक फैलने लगा, स्थिति को गंभीरता को देखते हुए वहाँ के शासक जान बचाने के लिए पाकिस्तान भागे। यानी दोस्तों आप खुद समझिए यहाँ का मज़ा कैसे होगा। वहाँ का जो जो मतलब जूनागढ़ का जो रियासत का जो हेड था वो डर से ही पाकिस्तान भाग गया, ठीक है। जूनागढ़ के मुस्लिम दीवान ने पुनः कानून एवं व्यवस्था लागू करने के लिए 9 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत सरकार से प्रार्थना किया। वह जूनागढ़ रियासतों के प्रतिनिधि नदियों की इच्छा से विरासत को कठियावाड़ के प्रांत को में विलय कर दिया गया, ठीक है। तो समझ में आ रहा होगा आपको, पहले तो साइन किया, लेकिन जब जनता ने विद्रोह कर दिया तो वो डर से भाग गया, क्योंकि जनता पूरा मारने के लिए रेडी हो गया था वहाँ के शासक को, तो वो खुद पाकिस्तान भाग गया। तो पाकिस्तान जैसे ही भाग गया तो वहाँ का जो उनका ये था, उसका दीवान था, दीवान का मतलब क्या होता है, जो उसका जो मंत्री था, वो लोग क्या किया, अब जैसे जैसे आतंक का माहौल होने लगा तो वो भारत प्रांत में ही सम्मिलित हो गए, ठीक है। और जो काठियावाड़ जो रियासत था वो भी साथ में संयुक्त मतलब ज्वाइन होके भारत में शामिल हो गया, ठीक है। तो आगे हम लोग दोस्तों देखते हैं अब हैदराबाद वाला, बहुत मज़ा आएगा आपको, ठीक है। हैदराबाद का भारत में विलीनीकरण, यानी कैसे भारत में मिले हैदराबाद। हैदराबाद दूसरा सबसे बड़ा राज्य था जिसका क्षेत्रफल बिरासी हज़ार तीन सौ तेरह वर्ग मील एवं जनसंख्या 1.86 करोड़ थी, ठीक है। उसके बाद हैदराबाद राज्य की 89 जो प्रतिशत है प्रजा हिंदू थी।
और हैदराबाद का जो शासक था वो मुसलमान था। आप लोग समझिए, रिलेट कीजिए, करने का कोशिश कीजिए। इससे पहले भी हम लोग जूनागढ़ देखिए, जूनागढ़ का शासक मुसलमान था, जनता हिंदू था। हैदराबाद में भी सेम शासक मुसलमान और हैदराबाद का शासक को निज़ाम कहते हैं, ठीक है। और वहाँ का जो 89% प्रजा था वो हिंदू था, ठीक है। भारत संघ में शामिल होने के का नियंत्रण मुसलमान शासक द्वारा अस्वीकार कर देने से जो समस्या उत्पन्न हो गई थी उसका हल निकालने के लिए लॉर्ड माउंटबेटन का प्रयास असफल रहा। यानी लॉर्ड माउंटबेटन भी चाहते थे कि हैदराबाद भारत में शामिल हो जाए, लेकिन वहाँ का शासक डायरेक्ट बोल दिया कि हमको भारत में शामिल होना नहीं है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं दोस्तों, हैदराबाद के निज़ाम यानी वहाँ के जो शासक को निज़ाम कहते हैं, ने भारत सरकार से लड़ने का निश्चय कर लिया। लड़ने का निश्चय कर पाकिस्तान का मदद से एक सेना तैयार करना प्रयत्न किया। यानी आप लोग समझिएगा दोस्तों कि क्या हुआ, जो हैदराबाद का शासक था ना निज़ाम, यानी मुसलमान शासक था, है ना, तो उन्होंने क्या किया, पाकिस्तान के मदद से एक सेना बनाया। किसके ऊपर यह करेगा, आक्रमण करेगा, भारत के ऊपर, ठीक है। और परिणाम स्वरूप भारत सरकार ने हैदराबाद रियासतों के विरुद्ध 13 सितंबर 1948 को पुलिस कार्रवाई करना प्रारंभ कर दी। तीन दिन के अंदर निजाम हथियार डालने के लिए मजबूर हो गए, यानी बुरी तरह से हार जाते हैं, ठीक है। निजाम के गद्दी को हटाकर हैदराबाद में सैनिक प्रशासन लागू कर दिया गया और 1 नवंबर 1948 को हैदराबाद को भारत संघ में मिला दिया गया। पूरा आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। और अगर आपको समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। उसके बाद दोस्तों हम लोग आगे देखते हैं कश्मीर वाला पार्ट। कश्मीर सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है और अगर आपको पर्टिकुलरली सिर्फ और सिर्फ कश्मीर आए पूछे एग्जाम में तो कश्मीर के बारे में आप लिख सकते हैं। यहाँ पर ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ठीक है। चौरासी हजार चार सौ इकहत्तर वर्ग मील के क्षेत्र में चौवालीस लाख की आबादी वाली कश्मीर राज्य की तीन चौथाई आबादी हिंदू, सिख व बौद्ध था। यानी ये जो क्षेत्र था ये कश्मीर का था और इतना लाख आबादी में लगभग तीन चौथाई, तीन चौथाई मतलब जितना है उसका तीन पार्ट हिंदू व सिख था, ठीक है। कश्मीर के राजा हिंदू को माउंटबेटन ने भारत संघ में शामिल होने की सलाह दी। यानी माउंटबेटन क्या था, सभी रियासतों के जो हेड थे उन लोगों को सलाह दे रहे थे कि आप भारत संघ में शामिल हो जाए, किंतु वो शामिल होने को तैयार नहीं था। उससे उस उससे यह कहा गया कि यदि वह पाकिस्तान में सम्मिलित होना चाहता है तो भारत सरकार उसको व्यवहार का महत्वपूर्ण नहीं मानेगा। यानी पहले बोला गया कि आप या तो भारत में शामिल हो जाइए या फिर स्वतंत्र रहिए। अगर आप किसी भी प्रकार से पाकिस्तान में सम्मिलित होते हैं तो आपको, आपके साथ भारत का संबंध मैत्रीपूर्ण नहीं रहेगा, यानी दुश्मनीपूर्ण हो जाएगा, ठीक है। कश्मीर का शासक असद अस, असमंजस की स्थिति में था, क्योंकि वह भारत और पाकिस्तान दोनों के साथ यथापूर्व समझौता करना चाहता था। यानी वो जो शासक था उनका नाम था हरिचंद, हरि कुछ वैसे ही था, हरि करके हरिचंद्र या फिर वैसे ही था, ठीक है। आप लोग देख लीजिएगा दोस्तों, उतना नाम याद नहीं रहता है, ठीक है। उसने पाकिस्तान से समझौता किया, किंतु पाकिस्तान ने फिर भी फिर भी आवश्यक वस्तुएं कश्मीर भेजना बंद कर दी। पाकिस्तान के साथ ऐसे एग्रीमेंट किया गया ट्रेड के बारे में, लेकिन पाकिस्तान में सम्मिलित नहीं होने के कारण पाकिस्तान ने बहुत सारे सामान कश्मीर भेजना बंद कर दिया। साथ ही 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद कश्मीर पर आक्रमण करने का योजना तैयार कर कबीलियों के मदद देने लगा। यानी कबीलियों एक तो यह था, कबीला था, उन लोगों ने कश्मीर पर आक्रमण करके वहाँ पर रहने के लिए प्लान बनाया था और इसका मदद कौन कर रहा था? पाकिस्तान कर रहा था, ठीक है। क्योंकि पाकिस्तान चाहता था कि कश्मीर मेरा हो और आज भी वो लोग चाहता है, जो कभी भी पॉसिबल नहीं है, ठीक है। ताकि श्रीनगर पर अधिकार किया जा सके, कबीलियों लोगों ने रियासत पर सामान हमले करना प्रारंभ कर दिया। सामान मतलब छोटे छोटे, ठीक है। अतः मजबूर होकर कश्मीर के नरेश ने भारत सरकार से सहायता मांगी। उसके बाद 26 अक्टूबर उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत संघ में प्रवेश लिखित पर हस्ताक्षर कर दिए जाने के पश्चात भारत सरकार ने अपने सैनिक कश्मीर भेजा और अधिकांश हिस्सा पर आक्रमणता का जो आक्रमण करता था उसको बाहर निकाल दिया। समझ में आ गया। जब देखा कि ये जो छोटे-छोटे कबीले था वो डेली आक्रमण कर रहा था, तो वो परेशान होकर के वहाँ के जो शासक थे वो भारतीय में प्रवेश होने का जो ये था फॉर्म था उसको फिलअप किए, ठीक है। दोस्तों यहाँ पर फॉर्म बोल रहे हैं इसीलिए ताकि आप लोगों को इंटरटेनमेंट भी थोड़ा बना रहे इतना लॉन्ग क्वेश्चन पढ़ते टाइम, ठीक है। ठीक है, भारत सरकार ने भारत सरकार ने कश्मीर प्रवेश को अस्थायी स्वीकार किया। मतलब अस्थायी मतलब क्या, वो लोग परमानेंट नहीं स्वीकार किया था, ठीक है। इसीलिए आप लोग सभी जानते हैं कि, कि ये जो कश्मीर है इन लोगों का एक अलग संविधान भी था और अलग ये लोग को दर्जा भी मिला था, लेकिन हाल ही में सरकार ने ये जो विशेष राज्य का दर्जा था उसको हटा दिया गया है। अब कश्मीर भी नॉर्मल है, ठीक है, अन्य राज्य की तरह। यह अस्थायी निर्णय संभवतः बड़ी भूल का परिचयात्मक सिद्ध हुआ, यानी जो पहले अस्थायी ये स्वीकार किया था, ये सबसे बड़ा भारत सरकार का भूल था। और इसी कारण दोस्तों पाकिस्तान हमेशा बोलता है कि ये जो कश्मीर है हम लोग का है। अगर ये परमानेंटली अगर उनको मतलब भारत में शामिल कर लिया होता दूसरे राज्य के तरह, तो शायद आज ये जो लफड़ा है ये नहीं होता, ठीक है, क्योंकि इससे कश्मीर की समस्या जटिल हो गई और आज तक भारत पाकिस्तान का झगड़ा चल रहा है, ठीक है। तो दोस्तों ये रहा आप लोगों का भारत के देसी रियासतों का एकीकरण कैसे हुआ। I hope ये जो वीडियो है आप लोगों को ज़रूर अच्छा लगा होगा और आप लोगों को समझ में आ गया होगा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर एक कमेंट से आप लोगों का सपोर्ट दिखाइएगा और इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।